Hello guys, welcome to Google Gupta channel. आज हम देखेंगे कि हम विंडो 10 को फास्ट कैसे कर सकते हैं। मतलब देखो, ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तो है नहीं कि मतलब ये चीज़ करोगे तो फास्ट हो ही जाएगा, मतलब एकदम से स्लो चल रहा था और एकदम से ही फास्ट हो गया। ये बस एक कुछ तरीके होते हैं जिससे कुछ परसेंट फास्ट हो जाता है, तो उसमें कोई झूठ वाली बात नहीं है कि भाई बिल्कुल ही फास्ट हो जाएगा, पर हाँ कुछ हद तक हो जाएगा। ऐसी बात नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं ही होगा। तो कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे कि अगर आप जाओगे पर्सनलाइज में और यहाँ पे अगर आपने कलर एंड टॉगल में ये और ये वाला जो ऑप्शन होता है, ये दोनों इनेबल होते हैं। अगर आपके इनेबल हैं तो उसको ऑफ कर दीजिएगा, तो इससे जो कुछ हद तक फास्ट हो जाती हैं चीज़ें, मतलब वो कलर वाली जो चीज़ें हैं वो फिर नहीं आती है, तो उससे कुछ परसेंट जो है फ़र्क पड़ सकता है। और यहाँ पे अगर देखें, पहली चीज़ तो ये कर सकते हैं और दूसरी चीज़ कर सकते हैं, स्टार्ट बटन पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे जाना है सिस्टम में advance system settings. In advance system settings के अंदर हमारा एडवांस टैब के अंदर यहाँ पे आता है सेटिंग। सेटिंग परफॉर्मेंस के अंदर जो सेटिंग है ये वाली सेटिंग, इसके अंदर जाएंगे। यहाँ पे एक विजुअल इफ़ेक्ट टैब होगा, विजुअल इफ़ेक्ट्स टैब, इसके अंदर choose adjust for best performance, इस पे हमको क्लिक कर देना है। यहाँ से अप्लाई और ओके, और यहाँ से भी ओके। ये हमारी दो चीज़ें हो गई, ठीक है। एक तीसरी चीज़ है कि स्टार्टअप प्रोग्राम्स को आप जो है बंद कर दीजिए। एंड टास्क खोलना तो आता ही होगा आपको, task manager, control alt delete, यहाँ पे हमने खोल दिया टास्क मैनेजर। टास्क मैनेजर में जाके हमारे जो कुछ बैकग्राउंड प्रोसेसेस हैं उसको हम बंद कर सकते हैं। जैसे कि हम स्टार्टअप वाले कर सकते हैं। स्टार्टअप में जैसे कि जो चीज़ें नहीं चाहिए, इसकी स्काइप है, स्काइप की कोई ज़रूरत नहीं है, ये वैसे भी डिसेबल्ड ही है। और इसमें ऐसी कोई चीज़ जो ज़रूरत ना हो ये भी डिसेबल है। Micro tray, Adobe system, I think इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है तो उसको भी डिसेबल कर दो। वंडर शेयर स्टूडियो, अच्छा ये वो है हमारा वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर, इसको भी डिसेबल कर दीजिए। हाँ, ये सब चीज़ें डिसेबल, मतलब ये स्टार्टअप के टाइम होता है तो स्टार्टअप आपका फास्ट हो जाएगा, बूट जल्दी होगा, तो ये बूटिंग के लिए होता है। तो जो भी आपको लगे अपने अपने पीसी के हिसाब से, मुझे ये सब लगे अपने पीसी के हिसाब से तो मैंने ये डिसेबल कर दी है। बाकी तो ये एचपी का है, ये इंटेल का है, और नहीं बाकी तो मुझे नहीं करनी चाहिए, हो सकता है स्टार्टअप में दिक्कत आ जाए, तो बस इसमें कर दीजिए। बाकी ज़्यादा हो तो यहाँ पे ना प्रोसेस में बैकग्राउंड प्रोसेस भी बंद कर सकते हो, बैकग्राउंड प्रोसेस जो कि ज़रूरत नहीं है।
जैसे कि आपने कोई ऐप खोल रखी है फिर वो बैकग्राउंड के अंदर भी खुल जाती है, तो अगर बैकग्राउंड से बंद कर दी, कुछ सर्विसेज हैं सारी, डेस्कटॉप मुझे तो लग नहीं रहा इसमें कुछ, जैसे कि हाँ ये वंडर शेयर स्टूडियो कर सकते हैं, एंड टास्क, और देख लो यार मतलब जो जो लगे आपको फालतू के, मतलब वो वही एंड टास्क करना जो आपने खुद से इंस्टॉल की हैं चीज़ें, जो ऑलरेडी इसके अंदर इनबिल्ट है उसको मत करना, वो फिर दिक्कत हो जाएगी। सिर्फ वही करना जो आपने खुद से इंस्टॉल किया है, जो थर्ड पार्टी ऐप्स जो हैं सिर्फ उन्हीं को करना। और क्या कर सकते हैं हम, एक काम कर सकते हैं, स्टार्ट में जाके कंट्रोल पैनल जाते हैं पहले तो। कंट्रोल पैनल, कंट्रोल पैनल में हमारे प्रोग्राम्स हैं, प्रोग्राम्स में प्रोग्राम एंड फीचर, उसमें है अनइंस्टॉल प्रोग्राम्स ना, आ गया, खुल गया। इसके अंदर आप जितने भी ब्लोटवेयर होते हैं उनको अनइंस्टॉल कर लो। जैसे कि ये है हमारा माइक्रोसॉफ्ट का कॉपरेशन, ये नहीं करना चाहिए। अगर हम एज को भी कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन एज होता नहीं अनइंस्टॉल। और या फिर इसमें आप ये करो, जैसे बैंडी कैम है, ये मैं यूज़ नहीं करता हूँ, उसको मैं अनइंस्टॉल कर लेता हूँ। मैं यूज़ नहीं करता हूँ, मैं दूसरा सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूँ, तो ये आप अनइंस्टॉल कर लो। और जैसे कि ना ये वाली फाइल्स भी बन जाती हैं काफ़ी बार, इसको ब्लोटवेयर्स कहते हैं, जो उस तरीके की जो फाइल्स होती हैं ना, जो एक्स्ट्रा होती हैं, हटाओ इसको यार, ये वाली जो फाइल्स होती हैं इसको भी अनइंस्टॉल कर लो, ठीक है। मतलब जो जो आपके फालतू के जो अनइंस्टॉल हो सकती हैं चीज़ें, नोट जैसे काम की चीज़ें मेरी, और हाँ ठीक है, इतने ही कर सकते हैं इसके अंदर। और जब बैंडी कैम हो गया, इसको ये वाला भी कर लो अनइंस्टॉल, तो उसके साथ ही चिपक के आता है। और जब हमने बैंडी कैम अनइंस्टॉल किया तो ये अनइंस्टॉल नहीं हुआ, तो उसको भी कर देना अनइंस्टॉल। ये चीज़ें ब्लोटवेयर के अंदर आती है जो पीसी में रह जाती है ऐप इंस्टॉल करने के बाद भी, तो ये वो चीज़ें थी। और इसके अंदर क्या कर सकते हैं, डिस्क क्लीनअप चला सकते हैं। यहाँ पे सर्च में जाना और यहाँ पे लिखना डिस्क क्लीनअप, आ गया। यहाँ पे सी में करना है, सी मेरी वो है जो मेरी विंडो वाली फाइल है, और डी के अंदर मेरी एस एस डी। अच्छा एस एस डी बहुत काम करती है, मतलब विंडो को फास्ट करने वाली बात हुई है तो एस एस डी आपको लगवानी चाहिए। चार पाँच हज़ार रुपये की आ जाती है डिपेंडिंग ऑन साइज़। मेरी two fifty six G B की है और मतलब काफ़ी फास्ट हो जाता है उससे P C comparatively to hard disk. और मैंने अपना बूट भी उसी पे चला रखा है, तो इसलिए एस एस डी लगाना ज़रूरी है अगर बहुत फास्ट करना है तो। तो अगर मेरे को सी के अंदर कुछ फालतू चीज़ निकालनी है तो ओके किया, और यहाँ पे जो भी इसमें कुछ फालतू की चीज़ें होंगी वो दिख जाएंगी मेरे को। और यहाँ से मैं कर सकता हूँ clean up system files, download program files, zero by temporary, temporary internet files, ये कर सकते हैं हम डिलीट, बिल्कुल कर सकते हैं। रिसाइकल बिन में कुछ है ही नहीं, टेम्प्रेरी फाइल्स कर सकते हैं। देखो चार सौ एम बी, चार सौ दस एम बी डिलीट, इनको कर दो डिलीट।
ठीक है, इस तरीके से डी के अंदर भी कर सकते हो। डी के अंदर भी देख लेना, कुछ फालतू कुछ लगे तो कुछ है ही नहीं वैसे इसके अंदर। विंडो फाइल में से कर देना, जो भी सी है मेरी वो विंडो फाइल है तो विंडो फाइल में से कर लेना। ये एक बहुत बढ़िया तरीका, मतलब करीब पाँच सौ एम बी तो हमारा यहीं से क्लीन हो गया। और अगर स्टार्ट में हम जाएँ सेटिंग में, और सेटिंग में जब जाके हम सिस्टम में जाएँ और यहाँ पे जाते हैं नोटिफिकेशन कहाँ गया, सर्च कर लेते हैं भाई, नोटिफिकेशन मिल गया। Get tips trick and suggestion, ये रेट हमारे टॉगल्स, इनको ऑफ कर दो। गेट ये जो सजेशंस हैं ये भी पीछे बैक एंड में चल जाती हैं चीज़ें। नोटिफिकेशन ऑन होम स्क्रीन, यार होम स्क्रीन पे नोटिफिकेशन मुझे नहीं चाहिए, मैं इसको भी हटा देता हूँ। Allow notification to play sounds, चल ठीक है ये मुझे चाहिए। सजेस्ट वेज, ठीक है, बाकी मैं अपने हिसाब से देख लो जो आपको चीज़ें चाहिए। मैं समझ ही गया होंगे टॉगल्स क्या होते हैं। तो ये चीज़ें भी बंद खोल कर सकते हो, उससे भी काफ़ काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि नोटिफिकेशन से ना बहुत फ़र्क पड़ता है स्पीड पे पीसी की, तो ये भी कर सकते हैं। तो ये कुछ छः तरीके बताए हैं जिससे फास्ट होता है। और भाई सीधी सी बात है, अगर फास्ट करना है तो एस एस डी लगवानी पड़ेगी। S S D is basic thing, या फिर बूट के टाइम पे फिर उसको एस एस डी को सेट कर लेना। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं। और इसके अंदर क्या बता सकते हैं, बेसिकली ये चीज़ें से तुम्हारा पीसी फास्ट हो सकता है। और हाँ, एक और चीज़ होती है कि इसके अंदर टेम्प वाली चीज़ होती है एक। यहाँ पे अगर मैं रन में जाऊँ, रन में अगर मैं टेम्प, मेरे को टेम्प फाइल तो मैंने क्लीन कर दी थी जब मैंने डिस्क मैनेज क्लीन किया था तो। अच्छा, टेम्प फाइल क्लीन नहीं हुई थी, तो टेम्प फाइल भी हमको क्लीन कर देनी है। टेम्प फाइल भी हमने क्लीन कर दी। ये ऐसी चीज़ें हैं जो आप करते रहो, मतलब कैच फाइल में जैसे कि जब हमारा पीसी होता है, पीसी बोल रहा हूँ, एंड्रॉयड जो होता है, एंड्रॉयड या कोई भी हो, चलो ये फाइल्स को छोड़ो, जो उसके अंदर भी ना कैच फाइल्स आ जाती हैं, उसमें आप देखोगे ना तो कैच फाइल्स तो उसके अंदर भी आ जाती है। तो कैच फाइल हर ऑपरेटिंग सिस्टम में आती ही आती हैं, तो उनको आपको क्लीन करते रहना पड़ता है। क्लीन नहीं करोगे तो आपका पीसी स्लो कर देगी, पीसी या एंड्रॉयड जो भी आप चला रहे हो, मैक वगैरह, स्लो कर ही देगी। तो बस यही चीज़ें हैं जो काम आ सकती है। और कोई वीडियो चाहिए हो किसी भी चीज़ के ऊपर तो बता देना मुझे, आइडिया आजकल बहुत कम ही आ रहे हैं वैसे। Thank you and subscribe to Google Gupta.